नमस्कार, मेरी कविता का शीर्षक है pitaji. सुनिएगा। माना के थोड़े हैं कठोर pitaji, माना के थोड़े हैं कठोर pitaji, पर पारिवारिक पतंग की हैं डोर pitaji, पर पारिवारिक पतंग की हैं डोर pitaji. जब जब परेशानियों से सामना हुआ, जब जब परेशानियों से सामना हुआ, तब तब हमें दिखे हैं चारों ओर pitaji, तब तब हमें दिखे हैं चारों ओर pitaji. अंधेरा कर रहा था रात बनकर कत्ल की कोशिश, अंधेरा कर रहा था रात बनकर कत्ल की कोशिश, एकदम से बन गए नई भोर pitaji, एकदम से बन गए नई भोर pitaji. कई दफा भटका था अपनी मंजिलों से मैं, कई दफा भटका था अपनी मंजिलों से मैं, बीच रास्तों में ही बन गए थे छोर pitaji, बीच रास्तों में ही बन गए थे छोर pitaji. और तब तो और मिला मुझे उम्मीद से ज्यादा, अरे तब तो और मिला मुझे उम्मीद से ज्यादा, जेब से जब भी रहे कमजोर pitaji, जेब से जब भी रहे कमजोर pitaji. अकेलापन खामोशी तुम सब हद में रहो, अकेलापन खामोशी तुम सब हद में रहो, वक्त वक्त पर बन जाते हैं शोर pitaji, वक्त वक्त पर बन जाते हैं शोर pitaji. और सुनिएगा, यूं तो झुर्रियां दस्तक दे रही हैं उनके चेहरे पर, यूं तो झुर्रियां दस्तक दे रही हैं उनके चेहरे पर, पर जरूरत पड़े मुझको तो पुरजोर pitaji, पर जरूरत पड़े मुझको तो है पुरजोर pitaji. और सुनिए, अगर ऐसे ही वक्त पर जगाते रहे तो, अगर ऐसे ही वक्त पर जगाते रहे तो क्या ही करेंगे गांव के मोर pitaji, तो क्या ही करेंगे गांव के मोर pitaji. और सुनिएगा, अगली मेरी जो कविता है बेसिकली ये वक्त पर है, सुनिएगा। बुलंदी से डरे ये लोग वो हैं, बुलंदी से डरे ये लोग वो हैं, पतंगे सबसे ऊंची जो उड़ाते थे। बुलंदी से डरे ये लोग वो हैं, पतंगे सबसे ऊंची जो उड़ाते थे। सिकंदर बन गए वो लोग जंगल के, जिन्हें गीदड़ कभी कह के हराते थे। सिकंदर बन गए वो लोग जंगल के, जिन्हें गीदड़ कभी कह के हराते थे। और जुगनू बन गए हैं आज ज़मीं पर, जुगनू बन गए हैं आज ज़मीं पर, जो तारे आसमां में जगमगाते थे। जुगनू बन गए हैं आज ज़मीं पर, जो तारे आसमां में जगमगाते थे। और सो गए वो लोग सरहद पर, सो गए वो लोग सरहद पर, वही तो चैन से सबको सुलाते थे, वही तो चैन से सबको सुलाते थे। और सुनिएगा, भुखमरी से मर रहा है अन्नदाता, भुखमरी से मर रहा है अन्नदाता, जो खाद्यान्न खेतों में उगाते थे। और जो लोग नंगे खड़े हैं इनको देखो, जो लोग नंगे खड़े हैं इनको देखो, कभी ये औरों के कपड़े बनाते थे, कभी ये औरों के कपड़े बनाते थे। और अवसाद में जो लोग तुमको दिख रहे हैं, अवसाद में जो लोग तुमको दिख रहे हैं, कभी ये लोग औरों को हंसाते थे, कभी ये लोग औरों को हंसाते थे। और भंवर में जो डूब कर मर गए हैं, भंवर में जो डूब कर मर गए हैं, ये कभी लकड़ी की नावें चलाते थे, ये कभी लकड़ी की नावें चलाते थे। और अविवाहित रह गए ये लोग वो हैं, अविवाहित रह गए ये लोग वो हैं जो कभी औरों की शादी कराते थे, जो कभी औरों की शादी कराते थे। और बेघर खड़े जो तुमको लोग दिख रहे हैं, बेघर खड़े जो लोग तुमको दिख रहे हैं, कभी ये ऊंचे ऊंचे घर बनाते थे, कभी ये ऊंचे ऊंचे घर बनाते थे। और मैं कदों के बाहर जो मांगते हैं भीख अब, मैं कदों के बाहर जो मांगते हैं भीख अब, कभी ये लोग औरों को कई बोतल पिलाते थे, कभी ये लोग औरों को कई बोतल पिलाते थे। जनाजे में शरीक थे हर दूर के रिश्तेदार भी, जनाजे में शरीक थे उसके हर दूर के रिश्तेदार भी, उन्हें अक्सर उन्हीं के खास तन्हा छोड़ जाते थे, उन्हें अक्सर उन्हीं के खास तन्हा छोड़ जाते थे।